हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि वर्मा आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं F one tech support में। दोस्तों, computer laptop हमारे जीवन में कितना इम्पोर्टेंट है ये तो आपको पता ही होगा। इसका एक और हिस्सा होता है keyboard. Keyboard के जो सारे कीज होते हैं उसका आमतौर पर हम लोग यूज जानते हैं, बट keyboard में कुछ कुछ ऐसे कीज होते हैं जिसका यूज हमें या तो बिल्कुल होता ही नहीं है या तो कम कभी हमने उसको किया ही नहीं है। तो आज कुछ इम्पोर्टेंट की के बारे में, keyboard के की के बारे में बात करेंगे, जैसे insert, home, page up, page down, end और एस्केप। कुछ keyboard के ये कीज हैं जिसका आज हम विस्तार से वर्णन करेंगे। तो मैं रवि वर्मा आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं F one tech support में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं page up के बारे में कि page up बटन जो है इससे क्या होता है। तो जैसे कि आप इंटरनेट पे कोई आर्टिकल पढ़ रहे हो या आ, कोई चैनल हो या जो भी हो, जैसे मान के चलिए ये मेरा चैनल ओपन हुआ हुआ है, तो अब ये जो मेरा वीडियो सब आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे ये मेरा वीडियो है। तो page up क्या होता है, page up ये देखिए, ये मैंने keyboard यहाँ से लाया और आपको मैं दिखा रहा हूँ page up से। तो जैसे ही हम page up पे क्लिक करेंगे, ये देखिए page up पे हमने यहाँ पे क्लिक किया और इसको ये देखिए page up जैसे ही क्लिक हुआ यानी कि एक स्टेप अप हो गया। फिर से हम करके देखते हैं, ये देखिए एक स्टेप अप हो गया। फिर से ट्राई करते हैं, यानी कि page up का काम है, चाहे वो आप कोई पी डी एफ डॉक्यूमेंट्स हो या वर्ड हो या एक्सेल हो, उसमें आपका स्टेप बाय स्टेप यानी कि अप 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 यानी कि एक स्टेप वो आपका आगे बढ़ता जाएगा। चलिए एक एक चीज़ और मैं आपको दिखा के इसका एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे मान के चलिए कि अभी जो है मैं यहाँ पे इसको गूगल को ओपन कर लेता हूँ। गूगल को जैसे ही हमने ओपन किया और यहाँ पे हम एक बार फिर से type कर लेते हैं pictures of C O M P U T E R, pictures of computer. तो इसको यहाँ पे हमने किया इंटर। अब जैसे आप देख सकते हैं इमेज पे हमने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए एक पूरा पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो फिर से हम यहाँ पे आप आर्टिकल में भी ये चीज़ कर सकते हैं और किसी और चीज़ में भी। तो फिर से हम यहाँ पे keyboard को लाएं और यहाँ पे जो पेज हमने, अगर आप इसको माउस के थ्रू करेंगे तो आपको वहाँ पे कर्सर ले जाना होगा, फिर स्क्रॉल से अप डाउन करना होगा। तो सिंपली हम इसको यहाँ पे page up करते हैं एक बार फिर से।
ये देखिए page up, सेम वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है। तो चलिए page up का कॉन्सेप्ट आपने समझा। अब बात करते हैं page down के बारे में। सिंपली आपका page down जैसे नाम से ही आप आ, समझ सकते हैं, ये page up का सीधा एक उल्टा, हाँ ये page down. अब page down क्या है, ये page up का एक उल्टा है। समझ लीजिए कि ये page up ऊपर के लिए काम करता है और page down नीचे के लिए काम करता है। तो जैसे मान लिया कि आपने कोई आर्टिकल या कोई बुक्स या कोई पी डी एफ फाइल या कोई फ़ोटो जो आपका एकदम रॉ बाय रॉ है, उसको अगर आप देखते हैं तो हम page down करके, जैसे ये हमारा भी खुला हुआ है तो page down करके हम देखें तो एक स्टेप पेज नीचे हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज जो है नीचे हो रहा है। तो ये page up page down आपने इसके बारे में अभी समझा। फिर से हम यहाँ पे देखते हैं वही चीज़ हम अपने चैनल पे भी ट्राई करते हैं page down के लिए। देखिए page down में भी सेम वही चीज़ आपका हो रहा है। तो चलिए page down के बाद अब हम बात करते हैं होम बटन का। जी हाँ, home key. जैसा कि आप नाम से ही समझ सकते हैं घर। आप जैसे मान के चलिए कि ये जो आप हमारा वीडियो है या कोई आर्टिकल है, इसको हमने पूरा पढ़ लिया ऊपर से लेके नीचे तक। तो अगर हम माउस के थ्रू अगर इसको जानते हैं ले जाते हैं तो वहाँ पे आपको कर्सर ले के ऊपर करना होगा या स्क्रॉल के थ्रू आप करेंगे। बट यहाँ पे जैसे मैंने नीचे इसको किया हुआ है, अगर इस चीज़ को हम डायरेक्टली होम बटन प्रेस करते हैं तो देखिए क्या होता है। जैसे हमने यहाँ पे होम बटन को प्रेस किया, डायरेक्टली हम अप पेज पे चल जाते हैं, यानी ऊपर पे चल जाते हैं बिना बीच में मिडिल पे जाए हुए, यानी कि होम बटन यानी घर वापसी। तो ये काम आप एक्सेल पे, वर्ड पे या किसी भी तरह के डॉक्यूमेंट्स पे भी आप कर सकते हैं, चाहे इंटरनेट के आर्टिकल पे भी कर सकते हैं इसको। तो चलिए अब हमारा जो नेक्स्ट ये आता है वो है एंड का। एंड ये होम का उल्टा है, यानी कि मान के चलिए कि अभी हम सबसे टॉप पे यानी कि ऊपर होम होम पे है, अपने फर्स्ट पेज पे हैं। अब जैसे हम यहाँ पे एंड बटन का यूज करेंगे ये हमें सबसे लास्ट पेज पे ले आता है। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे लास्ट यानी कि नीचे के पेज पे ले आता है। जैसे हमने यहाँ पे एंड पे क्लिक किया ये हमें सबसे लास्ट पेज पे ले आया। ये देखिए फिर से एक बार ट्राई करके मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे हमने यहाँ पे एंड को प्रेस किया, ये देखिए एकदम नीचे ले आता है। तो ये काम आप वर्ड पे भी कर सकते हैं, पीडीएफ पे भी कर सकते हैं। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स पढ़ रहे हैं, पच्चीस पेज का है, नीचे जाने में आपको दिक्कत होती है माउस के साथ, एंड बटन को आप यूज करें, डायरेक्टली वो आपको नीचे ले आता है। तो अब जो नेक्स्ट की है वो है इंसर्ट। इंसर्ट क्या होता है, तो यहाँ पे हम सिंपली अब type करके देखते हैं। इंसर्ट बटन type करने के बाद जैसे यहाँ पे जो आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं इस चीज़ को मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिंपली अभी लिखा हुआ है एच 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 करके। तो अब यहाँ पे हम insert key प्रेस करने के बाद देखते हैं यहाँ पे हम type करके यहाँ पे क्या होता है। चलिए इस चीज़ को हम यहाँ पे देखते हैं। अब यहाँ पे हम type करते हैं और लिखते हैं R A V I V E R M A। तो देखा आपने यहाँ पे insert key प्रेस करने के बाद यहाँ पे कैरेक्टर चेंज हो गया। तो insert key का जो काम है इतना ही होता है कि वो आपके जो भी कैरेक्टर्स होते हैं उसको चेंज कर देता है, ना कि उसको आगे बढ़ा देता है। तो अब हमारा जो नेक्स्ट की है वो है एस्केप बटन, यानी कि आप ये बटन देख सकते हैं यहाँ पे एस्केप बटन, ये वाला जो बटन है ये है। तो इसका आखिर यूज क्या होता है? इसका जो यूज होता है, आप मान के चलिए कोई इंटरनेट पे आपने कोई वेबसाइट ओपन किया है या आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, तो जैसे प्रेजेंटेशन दे रहे हैं अगर डायरेक्टली आपने एस्केप बटन को अगर प्रेस कर दिया तो वहाँ से वो सिंपली वहाँ से वो चीज़ बंद हो जाता है, यानी कि आप जो भी कुछ कर रहे हैं वो एक तरह से स्टॉप हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, वो यहाँ से बंद हो जाता है। तो फिलहाल के लिए आ, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और ये वीडियो आपको स्पेशली कैसा लगा ये आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और जो हमारे नए व्यूअर्स हैं हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।